तो क्या जगदा बाबू अब लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव किसी की बात को नहीं सुन रहे हैं? सवाल इसलिए क्योंकि मीडिया में चर्चा चल रही है कि लालू प्रसाद यादव ने जगदा बाबू को कहा कि आप दिल्ली आइए और जगदा बाबू दिल्ली नहीं पहुंचे। उन्होंने लालू प्रसाद यादव की बात को नहीं सुना। इधर तेजस्वी यादव को लेकर कहा जा रहा है कि उनसे जगदा बाबू की कोई बातचीत नहीं हुई है और जगदा बाबू लालू और तेजस्वी से कट चुके हैं। इसका कारण बताया जा रहा है कि सुधाकर सिंह का इस्तीफा लिया गया और जगदानंद सिंह ने कहा था कि सुधाकर सिंह ने अपना बलिदान दे दिया। मतलब कि जगदा बाबू के जो शब्द थे वो शब्द भी कहीं ना कहीं इशारा कर रहे थे कि हो सकता है कि अब जगदा बाबू भी राजद के साथ ज्यादा दिन नहीं रहे। और इस बीच उनके इस्तीफे को लेकर खूब चर्चा चल रही है। हालांकि जगदा बाबू इससे खुद एक बार मना कर चुके हैं, लेकिन फिर भी कहा जा रहा है कि जगदानंद सिंह अब राजद को छोड़ने का मूड बना चुके हैं। इसके पीछे का कारण है कि तेजस्वी यादव और लालू प्रसाद यादव से उनकी कोई बातचीत नहीं हुई और जगदा बाबू के बारे में जो जानते हैं वो जानते हैं कि जगदानंद सिंह बार बार एक ही जगह पर किसी से झुककर बात करना पसंद नहीं करते। बाकी अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। यह वीडियो रैपिडो ऐप के द्वारा प्रायोजित है। अब पटना में कहीं भी कम पैसों में जल्दी पहुंचना रैपिडो ऐप के साथ बहुत आसान हो गया है। रैपिडो ऐप आज ही डाउनलोड कीजिए और पाटलिपुत्र से राजा बाजार तथा राजा बाजार से पाटलिपुत्र मात्र छह रुपए प्रति किलोमीटर में जाइए। महेंद्रू से अगर आपको बाजार समिति जाना है या फिर राजेंद्र नगर से महेंद्रू तो मात्र बीस रुपए में, और इसके साथ ही बोरिंग रोड से पाटलिपुत्र तो मात्र उन्नीस रुपए में, और कुम्हरार से अशोक राजपथ तो मात्र छह रुपए प्रति किलोमीटर में। इसके अलावा और भी कई रूट पे रैपिडो बाइक में कम पैसों में जाने का लाभ उठाइए। आज ही प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए रैपिडो बाइक टैक्सी ऐप और इस पर राइड लेकर आनंद लीजिए। अब वापस आते हैं तेजस्वी यादव और उनकी पार्टी में क्या कुछ हो रहा है उसके बारे में। सबसे पहले आप समझिए कि नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव की नई सरकार बनने के बाद मंत्रिमंडल से तेजस्वी यादव के दो मंत्री इस्तीफा दे चुके हैं। दो मंत्री सिर्फ और सिर्फ राजद के इस्तीफा दे चुके हैं, बल्कि नीतीश कुमार का पार्टी का कोई भी मंत्री इस्तीफा नहीं दिया है। मतलब कि कहीं ना कहीं सरकार में तेजस्वी यादव मंत्रिमंडल में कमजोर पड़े हैं। राजद का जो कोटा था, राजद के जितने मंत्री थे वो कम हुए हैं। और इस बात को अंदर खाने हर जो राजनीतिक विशेषज्ञ है वो कह रहा है कि तेजस्वी यादव पर नीतीश कुमार का ऐसा दबाव है कि तेजस्वी यादव अपने लोगों से भी किनारे लग रहे हैं। मतलब कि अपने लोगों को तेजस्वी यादव हटा रहे हैं सिर्फ और सिर्फ नीतीश कुमार के दबाव के कारण। और नीतीश कुमार की जरूरत तेजस्वी यादव को क्यों है? तो सिर्फ दो तीन विधायकों के लिए।
मतलब कि अगर तेजस्वी यादव के पास मानकर चलिए कि चार से पांच विधायकों का इंतजाम हो जाए, तब तेजस्वी यादव को नीतीश कुमार की जरूरत ही नहीं, बल्कि तेजस्वी यादव खुद के दम पर अपनी सरकार बना लेंगे। लेकिन बात वही है कि एक ही सीट के लिए नीतीश कुमार राजा बने हुए हैं, नीतीश कुमार इस लोकतंत्र में बिहार के किंग बने हुए हैं। बाकी अब कहा जा रहा है कि सबसे पहले तेजस्वी यादव के रिश्ते सुधाकर सिंह से खराब हुए, सुधाकर सिंह का इस्तीफा लिया गया, क्यों? तो सिर्फ और सिर्फ नीतीश कुमार के दबाव के कारण। कार्तिक मास्टर का आपको याद होगा, मास्टर कार्तिकेय का इस्तीफा इसीलिए लिया गया क्योंकि नीतीश कुमार का दबाव था। और अब कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार के दबाव और नीतीश कुमार को खुश करने के चक्कर में तेजस्वी यादव जगदानंद सिंह से भी अपने रिश्ते खराब कर चुके हैं। मतलब कि जगदा बाबू और लालू परिवार का जो रिश्ता है, जिसको माना जाता था कि बेहद गहरा रिश्ता है, उस रिश्ते में दरार पड़ चुकी है। क्यों? तो सिर्फ और सिर्फ नीतीश कुमार के कारण, और नीतीश कुमार जो दबाव की राजनीति कर रहे हैं और उसके कारण जगदा बाबू के बेटे सुधाकर सिंह का बलिदान लिया गया, अगर हम जगदानंद सिंह की भाषा में कहें तो इसके कारण अब जगदा बाबू और नीतीश और तेजस्वी यादव और लालू परिवार के बीच में मतभेद है। अब तक जगदा बाबू कभी भी इस प्रकार से तलखी नहीं देखी गई है उनके और लालू प्रसाद यादव के बीच। कहा जाता है कि लालू प्रसाद यादव और जगदानंद सिंह एक दूसरे को बहुत अच्छे से समझते हैं, लेकिन अब गौर कीजिए तो तेजस्वी को एक एक सीढ़ी पर धीरे धीरे नीतीश कुमार कमजोर कर रहे हैं। और कमजोर कैसे कर रहे हैं? तो उनके दो मंत्रियों का इस्तीफा लिया गया और उसके कारण अब जगदा बाबू के बारे में कहा जा रहा है कि उनका रिश्ता लालू परिवार से ठीक नहीं है। और जगदा बाबू अगर राजद को छोड़ते हैं तब एक बड़ा झटका होगा, क्योंकि जगदानंद सिंह के बारे में कहा जाता है कि राजद के जो कार्यकर्ता थे, जो कि इनके जो कि मतलब व्यवस्थित नहीं थे, जो कि कहीं भी हुड़दंगई करते थे, उन सबको लाइन पर लाने वाला कोई नेता है तो वो जगदा बाबू है। कहा जाता है कि राष्ट्रीय जनता दल के नेताओं को अनुशासन सिखाने वाला, राजद के कार्यकर्ताओं को अनुशासन बताने वाला कोई प्रदेश अध्यक्ष हुआ, कोई नेता हुआ तो वो जगदा बाबू है। बाकी अब जगदा बाबू के इस्तीफे को लेकर खूब चर्चा चल पड़ी है, लेकिन आप क्या सोचते हैं कि क्या नीतीश कुमार के भारी दबाव के कारण तेजस्वी यादव अपने ही लोगों से इस्तीफा लेते चले गए, अब अपने ही लोगों से उनकी दूरी बढ़ रही है जिसमें जगदानंद सिंह भी है। आपका क्या विचार है उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो कुछ नई जानकारी आएगी, जो कुछ नया अपडेट इस सिलसिले में आएगा, तमाम जानकारी हम आप तक पहुंचाएंगे। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। आप जनता जंक्शन के साथ जुड़े रहिए। कैमरे पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।